हलो फ्रेंट्स तरला दरल के किचर में आप सभी का स्वागत हैं और मैं कुरुपाली आज आपको एक पैंकेक रेसपी बनाना सिखाऊंगे जिसका नाम है राइस एंड बेसन पैंकेक तो पैंकेक बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे पके हुए चावल आप ये रेसपी पिछले दिन के बचे हुए चावल से भी बना सकते हैं और तुरन पके हुए चावल से भी बना सकते हैं बेसन चावल काटा कटा हुआ धन्या बारिक कटी हुई हरी मिर्श हल्दी और स्वाद अनुसार नमक अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पानी की मदद से हम ठीक बैटर बनाएंगे थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिए ताके अपना बैटर जादा पतला न हो जाए और पैंकेक बनाने में आसानी हो आप देख सकते हैं हमारा बैटर तयार हो गया है तो चलो अभी हम पैंकेक बनाना शुरू करते हैं तो हम मीनी उत्तपा नॉन्स्टिक पैंको तेल से ग्रीस करेंगे अभी हमने जो बैटर रेडी किया है उसको पोर करेंगे एक चीज आप ध्यान में रखें यहाँ पे थिक बैटर बनाने के लिए मैंने अप्रोक्स वन वन फोथ कप पानी का यूस किया है आपको जैसा लगे आप बीच बीच में पानी डालते रहें क्योंकि राइस हमेशा पानी सोक लेता है एक बैच होने के बाद जब आप दूसरा बैच बनाने जाओगे तो हो सकता है शायद वापस से वो बैटर गट हो जाए और आपको थोड़ा पानी डालना पड़े तो आप डाल लेचे थोड़ा सा तेल यूस करेंगे पकाने के लिए अभी हम पैन केक को पलटा लेंगे दूसरी साइड भी पकाने के लिए तेल डालेंगे थोड़ा सा हमारे पैनकेक हो गए हैं तैयार चलो अभी हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरीके से हम बाकी के पैनकेक भी बना लेंगे राइस बेशन पैनकेक रेड़ी है तुरंत ग्रीन चेटनी के साथ खाईए और अपने सभी फैमिली वालों को भी बना के खिलाईए और इस रेसिपी का आनन्द लीचे अग्यो है